Hello Learners! इससे पहले कि आज के टॉपिक में मैं आपको ले जाओं मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टन इंफॉर्मिशन शेयर करना चाहता हूँ कि Metamopsis ने एक बहुत ही घजब का अचीबमेंट किया है और वो अचीबमेंट यह है कि L.T. English के जितनी भी वैकेंसी थी उसमें हम लोगोंने क्लीन स्वीप किया है और उत्राघंड में हम ओब रहे हैं एक बिल्कुल अलग तरीके के इंस्ट्यूट के तौर पे और हमने 52 प्लस सीटे हासल किये जिसमें मैं अपने सारे स्टुडिंट्स को बढ़ाई देना चाता हूँ और जल्दी मैं उनके साथ उनके एक्सपिरियंसे शेर करता हूँ एक वीडियो जरूर आपसे शेर करूँगा और चलते हैं अब आज के टॉपिक में अभी तक जब मैंने लिट्रेचर की सीरीज सुरू की थी तो मैंने बोला था कि हम लोग एक सीरीज ऐसी लेके आ रहे हैं जो बारी-बारी पूरे हर कम्टीशन की नीट को पूरा करेगा चाहे वो नेटो, ल्टीो या लेक्चरर हो या किसी भी तरी के कम्टीशन हो और उसमें हम एंगलो सेक्षन एज उसके हिस्टॉरिकल और कल्चर बैक्ग्राउंड और लिट्रेचर पर बात कर चुके हैं तो आज चलेंगे हम एंगलो नॉर्मन एज जो की बाद में आती है उसके और 1066 से हम पूरा मान सकते हैं उसे 1350 तक हलाकि चौसर के इस 1340 से माने जाती है लेकिन एंगलो नॉर्मन इस 1350 तक पूरी माने जाती है तो इस एज के बारे में चलते हैं बिलकुल आराम से फिर से दो वीडियो में डिसकस करने हैं तो चलिए आपको ले चलता हो लेक्चर के ऊर हाई learners तो तईयार हैं आप तो शुरुब करते हैं कि अंगलो नॉर्मन एज तो सबसे पहले प्रशन ये उठता है कि अंगलो नॉर्मन एज अंगलो नॉर्मन क्यूं कहलाई और Normans कौन लोग थे और इसको किस तरीके से हम बैकग्राउंड को समझे तो जैसे मैंने आपको बताया था कि पहले Angels, Jute और Saxons लोगों ने England पे हमला किया था और वो यहां बस गए थे और पूरी आपको बैकग्राउंड की जानकारी पिछले वीडियोज में दी थी आप चलते हम, Normans के और, Normans basically Northmen कहे जाते हैं और यह Northmen फ्रांस से आये थे, तो इनका ओरिजन आफ फ्रांस मानी है और फ्रांस में Normandy के इलाके में रहने वाले Normans ने English Channel को Cross करके England के अंदर Attack किया और जब यह Attack England के अंदर हुआ, इन्होंने यहां का पूरा एरिया जीत लिया और वहां से Normans का यहां Settlement शुरू हुआ था अब बात आती है कि Normans के आने से पहले क्या Situation थी और बाद में क्या Situation इसमें हो जाती है देखे, Normans से आने से पहले और बाद में जो सबसे बड़ा Change आता है वो तीन छेत्र में हमें मिलता है एक है Social Change, दूसरा Literary Change और तीसरा है आपका Political Change तो सबसे पहले बात करूँगा कि जब Normandy से यह लोग आए तो इनका Leader कौन था जिसने England में हमले करने का सहस किया और इनके Leader का नाम है William the Conqueror और William the Conqueror ने 1066 में English Channel क्रॉस करके जब यहां हमला बोला उस वक्त England में जो मौझूदा राजा थे उनका नाम था King Herald तो आप यह भी कह सकते हैं कि King Herald Anglo Section Age के last राजा थे क्योंकि उनके बाद एक नई Age आपके सामने आती है और वो है Anglo Normans को लेके यहां कबजा किया वहां से शुरू होती है Anglo Norman Age Anglo English को दिखाता है और Normans Norman के प्रभाव को दिखाता है जो कि France के निवासी थे Normandy के तो इस तरीके से यह इसका नाम Anglo Norman माना गया है दूसरी बात क्योंकि यह France के थे तो जाहिर सी बात है कि France का पूरा Culture Impact और पूरा Language का प्रभाव अब यहां पढ़ने वाला था तो जैसे ही यह लोग यहां सेटल होते हैं तो इनके आते ही सबसे पहली बात यह होती है कि पूरी Society में French एक Official Language की तरह Adopt कर ली जाती है क्योंकि यह लोग जब यहां आते हैं तो उस समय यहां थी मौजूद पहले से जो Latin थी और Anglo Section भाषा थी और लेकिन जैसे ही यह आते हैं तो France ज़्यादा dominant हो जाती है और उस समय मौजूद अब तीन languages में हम कह सकते हैं Old English, Latin और France इसमें दबदबा किसका रहा बात करते हैं तो जैसे यह लोग आए तो England के अंदर दो changes हुए सबसे पहली बात कि England एक खास mode से जो आप देखते थी कि हर चीज उस समय जो पहले पुरी शिवैलरिक थी warrior based literature लिखा जाता था उस mode से लेके England सीधे एक mode में आता है जिसे कहते है centralized mode यानि कि पहली बार यहां एक central government establish होती है और इस वज़े से अब England आता है national identity वाले mode में और nationalism के spirit पहली बार होती है तो लोगों का जो loyalty है उस power के लिए faith है वो बढ़ जाता है society में एक England centralized होने के और बढ़ा और पूरे ही जगह पे एक छत्र राज्य इस्थापित हुआ और सारी चीजों को हमने बहुत ही तरीके से centralized किया तो पहली बात यहां nationality और nation के spirit पैदा होई और जब भी national spirit कहीं पैदा होती है तो सबसे ज़्यादा जिस literature का विकास होता है वो होती है history तो यहां पर history का development आगे आप देखेंगे कि कैसे होता है और भी चीजों का उससे पहले हम एक और मुद्दे पर बात करेंगे कुछ चीज है ऐसी थी जो इस एंगलो नॉर्मन्स के time पर start होती है जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो old English है वो old English middle English का रूप लेती है अब यह उठता है literature के विध्यारतों के लिए कि old English और middle English में फरक क्या है देखें जो old English थी जो anglo sections के जमाने में चली आ रही थी उसे old English कहते हैं जो कि मैं बता चुका हूँ उसमें आप plus कर दीजिए यानि add कर दीजिए French भाशा तो formula बना old English plus French equal to आप कह सकता है middle English यानि कि जो old English म amalgamation हुआ तो I middle English और आपको जान के आश्चरी होगा और हर एक literature के विध्यारती के लिए बहुत important topic है कि middle age का परास या range सबसे लंबी रही है और middle English 1066 से लेके 1550 तक चली है यानि कि Shakespearean age या Elizabethan age के आने से थोड़ा पहले तो यह सबसे लंबा time रहा है और अगर मैं middle English के भी division कर है middle English है प्री चॉसेरियन प्री चॉसेरियन और पोस्ट चॉसेरियन तो तीन डिवीजन इसमें भी हो जाते हैं तो इस तरीके से middle English का प्रादुर्भाव हुआ यहां पर और दूसरी चीज जो important है कि Cambridge University और Oxford University जैसी जो महान University है वो इसी दौर पर स्थापित हुई और अगर ह स्थापित हुई है जो इसी एच का एक अभिन नंग है दूसरी चीज जो है वो समाज के अंदर politically हमने क्या France से उधार लिया तो एक बहुत important topic है कि Feudalism जिसे हम हिंदी में सामन्तवाद कहते है Feudalism France से आया है England के अंदर तो एक बहुत important topic है कि सामन्तवाद यानि Feudalism England में जो स्थापित करने में हाथ है वो Anglo-Normans का है और वो France इसका है यहाँ पर established हुए है तो France वो देश है जिसने England के अंदर Feudalism शुरू किया प्रशन यह उठता है Feudalism या सामन्तवाद क्या है सामन्तवाद को अगर सरल शब्दों में कहें तो society के अंदर एक hierarchical जो होता है क्रम वार उचाई से लेकर निम्नक्रम में जब लोगों का segmentation होता है उसे Feudalism कहते हैं जिसमें upper class lower class को जातर exploit करता है तो सबसे उपर king और church जो होते थे और last में जो है duke और knights और जितने nobles और इन सबसे होते हुए last में landlord और इन सबसे होते हुए सबसे नीचे होते थे workers या किसान जिनका हमेशा exploitation होता था तो यह Feudalism जो England में आगे भी जारी रहेगा उसको France ने लाकर यहां दिया था तो यह बहुत important point है हर competition के लिए कि Feudalism was established in England out of the French influence और Anglo-Normans influence अब बात आती है कि इसके अलावा ऐसी कौन सी चीज़े हुए जिस पर हमें discuss करना चाहिए तो सबसे पहली एक और important चीज मुझे आदाती है कि इसको age of transition भी कह सकते हैं यानि संक्रमन काल यह संक्रमन काल क्या था देखे यह है old English और यह है modern English इसके बीच में जो संक्रमन काल रहा है इसको change करते वक्त वो middle English तो middle English का दौर रहा है और इसने देखा है दोनों कालों को जोडने का काम इस इसके अलावा जब यहां जो भी literature लिखा गया वो तीन हिस्सों में बटा और उन तीन हिस्सों को अगर आप बात करें तो कह सकते हैं number 1 history जिसमें इतिहासिक चीज़ें लिखी गई number 2 romance जिसमें आपके कालपनिक चीज़ें लिखी गई जिसको हम दूसरे वाले हिस्से में बि तो यहां नाइट हुट को बहुत जादा आपका यह दिया जाता था importance क्यों क्योंकि नाइट हुट एक warriors को लेता था और warriors के जितने भी जितनी भी चीजें हैं या जितने भी stories हैं adventures की और wars की और heroic deeds की वो सारी लोगों को बड़ा excite करती थी तो जितना भी shivalric nature का literature है वो भी interesting बात यह होती थी इसमें जादू भरी कहानिया होती थी नाइट हुट बहुत जादा impress करता था लोगों को और इसमें जो बड़े adventures की कहानिया है वीरता की कहानिया है जादू शक्तियों की कहानिया है monster की कहानिया है और monster से लड़ने की कहानिया है तो इस तरीके से यह सब ल शिवैलरिक नेचर का लिटरेचर वो आने में इसने पूरी सहायता की तो ये आपका जो बैक्ग्राउंड था एंगलो नॉर्मन एज का था और इसके बाद जो हमारे जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम टोटली लिटरेचर की बात करेंगे क्योंकि जिस तरीके की होती है वो लिटरेचर को उसी तरीके से प्रभावित करती है आप जानते हैं तो आकर इस तरीके की सोसाइटी ने कैसा लिटरेचर प्रोड्यूस क्या होगा और जिन हिस्ट्री रोमेंस और शिवैलरिक लिटरेचर की हम बाते कर रहे हैं उनका स्वरूप कैसा रहा होगा य साथ में लोगों को भी share करें और always I accept that that your support is my inspiration तो मिलते हैं next video में Thank you, have a nice day